बिहार के मुखमंत्री नितीश कुमार एक्शन में नज़रा रहे हैं और लगातार वो चाहते हैं कि जो सरकारी करमचारी है अधिकारी है वो सुधर जाएं अन्यता मुखमंत्री कारवाई भी करेंगे ऐसे में लगातार वो सरकारी कार्यालों का दोड़ा कर रहे हैं पहले बिना किसी को बताय हुए वो अपने एक अन्यमार्ग से निकल जा रहे हैं और सीधा कारियाले पहुँच जा रहे हैं और देखने के लिए कि कौन अधिकारी और कौन करमचारी जो है समय पर नहीं पहुँच रहा है आज भी बिहार के मुकमंतिरी नितीश कुमार बसे सरिया भबन जहां पर विकास भबन के अंदर पहुँचे और उन्होंने जाजा लिया और अटेंडिन्स को चिक किया जो करमचारी और जो अधिकारी हैं वो समय पर नहीं आ रहे हैं तो उनका सिर्फ समय जान रहे हैं कि ये बाबू साहब कितने बजे आते हैं बड़े बाबू साहब यानि अधिकारी महोदे कितने बजे कार्याले आते हैं क्योंकि मुकमंतिर नितीश कुमार कहीं न कहीं वो चाहते हैं कि अधिकारी और करमचारी समय पुर्वक कार्याले पहुँचे और इसके लिए मुकमंतिर नि कराकर नए तरीके से इन्हें बनवाया है ब्यार के मुकमंत्री नितिश कुमार वहां पहुंचे हैं जायजा लेने के लिए उनके साथ भागे भागे सुरक्षा कर्मी भी पहुंच गए अचानक बिना किसी को सूचना दिये हुए मुकमंत्री निकल जा रहे हैं अपने वहां पर भगदर सी इस्तिती अधिकारियों और करमचारियों में मच गई है क्या कुछ कर रहे हैं ब्यार के मुकमंत्री नितिश कुमार वहां पहुंचने के बाद पहले वो आप जड़ा गौर से सुने जाना चाहिए लिए हम सब जगा आप तो एक्शन में न हें या कि सब देख लाएं इसको बहुत पड़ा बनवाया है एक बाद फड़ा गिर गिर गिया था तो उसके बाद बाद बाकी वा जुदी देख दिख नहीं था न थे सब्सक्राभी तो आपने सुना साफ तोर से बिहार के मुकमंती नितिश कुमार ने कहा कि हम चाहते हैं कि जो अधिकारी हैं करमचारी है वो समय पुर्वक अपना कार्याले पहुँचे अपना काम समय पुर्वक लोगों को करके दें यह चाहते हैं बिहार के मुकमंति नितिश कुमार और चाहते हैं कि जो भी अधिकारी हैं वो समय पुरुवक पहुचकर लोगों के समय से काम को पूरा कर लोगों को सौब दें ऐसा ही तमाम खबरों के लिए आप बने रहें हमारे सयोगी कैमरामेंन सर्वन राज के साथ लाइव इंडिया हर पल के लिए